दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज हम लोग ngt के बारे में चर्चा करने वाले हैं। National Green Tribunal, राष्ट्रीय हरित अधिकरण की चर्चा करने वाले हैं। एक इम्पॉर्टेंट संगठन हमारे देश का है। अक्सर आपने पेपर में, न्यूज़पेपर में ngt के बारे में पढ़ा होगा, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के बारे में पढ़ा होगा। सबसे पहले मैं पेपर की कुछ कटिंग आपके सामने मैं प्रस्तुत करता हूँ। जैसे ये है ngt ऑर्डर पे फायर क्रैकर, ngt ने खराब हवा वाले शहर में पटाखों पे लगाया था प्रतिबंध, आदेश को पूरे देश पर लागू करने की मांग किया गया था। और ये न्यूज़ है 27 सितंबर 2022 का। यानी अभी जो दीपावली है, दीपावली के समय में आपने देखा होगा कि एक्सट्रीम एयर पोल्यूशन होता है, विशेष रूप से पटाखा के कारण। तो इसलिए पूरे देश में पटाखे को बैन करने की मांग किया गया। अब देखिए ये दूसरा न्यूज़ है, ngt का सख्त एक्शन, पंजाब सरकार पे लगाया 2080 करोड़ रुपए का जुर्माना, तो ये भी न्यूज़ है। इसके अलावा ngt का बंगाल सरकार पे 3500 करोड़ रुपए का जुर्माना ngt ने लगाया, तो ngt ने बंगाल सरकार, सरकार पे भी जुर्माना लगाया। मैं ये न्यूज़ इसलिए दिखा रहा हूँ कि ये सब न्यूज़, इस तरह का न्यूज़ लगातार आप पढ़ते होंगे, तो सवाल ये उत्पन्न होता है कि आखिर ngt क्या है और ngt एक्शन कैसे लेती है, ngt किस एक्ट में एक्शन लेती है, किस एक्ट में ngt एक्शन नहीं लेती है। हर एक पर्सपेक्टिव को यहाँ पे चर्चा करेंगे। ngt के बारे में डिटेल से मैं यहाँ पे डिस्कस कर दूंगा। चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ इसे शेयर कर दें। कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और वीडियो को निश्चित तौर पे लाइक कर दें। ngt, ngt मतलब होता है National Green Tribunal, हिंदी में इसे कहते हैं राष्ट्रीय हरित अधिकरण। इसकी स्थापना 18 अक्टूबर 2010 को किया गया था और इसकी स्थापना बेसिकली राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम 2010 के तहत इसकी स्थापना किया गया था। यानी संसद के द्वारा बनाए गए एक एक्ट के माध्यम से ngt की स्थापना किया गया और संसद के द्वारा जो एक्ट था वो था National Green Tribunal एक्ट 2010, इसके द्वारा ngt की स्थापना किया गया। अब कोई भी संस्था जो संसद के द्वारा बनाए गए एक्ट के द्वारा स्थापित किया जाए उसे वैधानिक संस्था कहते हैं, उसे सांविधिक संस्था कहते हैं, उसे लीगल बॉडी कहते हैं। तो ngt क्या है? एक लीगल बॉडी है, एक वैधानिक संस्था।
अब ngt की स्थापना के साथ भारत एक विशेष पर्यावरण न्यायाधिकरण स्थापित करने वाला दुनिया का तीसरा देश बन गया। इससे पहले केवल ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड ही ऐसे निकाय की स्थापना किया था। यानी ngt जो है सिर्फ पर्यावरण को लेकर के एक्शन लेती है। एक संस्था है जो सिर्फ पर्यावरण को लेकर के एक्शन लेती है, एक न्यायाधिकरण है, एक ट्रिब्यूनल है जो सिर्फ पर्यावरण को लेकर के एक्शन लेती है। इस तरह का संस्था का विश्व में निर्माण करने वाला भारत तीसरा देश बन गया और भारत पहला विकासशील देश बन गया। विश्व में सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया ने इस तरह की संस्था का निर्माण किया है और दूसरे स्थान पे है न्यूजीलैंड और तीसरे स्थान पे भारत हो गया, जिन्होंने पर्यावरण को लेकर के एक विशेष न्यायाधिकरण की स्थापना किया, विशेष ट्रिब्यूनल की स्थापना किया। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ngt का मुख्यालय दिल्ली में है, जबकि अन्य चार क्षेत्रीय कार्यालय हैं जो भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है और क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ है? भोपाल में, पुणे में, कोलकाता में और चेन्नई में। राष्ट्रीय हरित अधिकरण अधिनियम के अनुसार ngt के लिए अनिवार्य है कि उसके पास आने वाले पर्यावरण संबंधी मुद्दे जो है उसका निपटान छः महीने के भीतर करना। तो ये मैंडेटरी है ngt के लिए। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ngt के लिए, मैंडेटरी है कि ngt के पास कोई केस आएगा, कोई मुकदमा आएगा, कुछ भी आएगा तो उसका निपटान उसको छः महीने के अंदर ngt को वर्डिक्ट देना पड़ेगा। छः महीने के अंदर उसे सॉल्व करना होगा, छः महीने के अंदर उसे निपटाना होगा। छः महीने के अंदर ngt के पास कोई केस आता है तो उसको वो सॉल्व करती है। तो टाइम पीरियड, अच्छी बात यह है कि ngt के संदर्भ में टाइम पीरियड दिया गया, एक टाइम बॉन्ड दे दिया गया है कि छः महीने के अंदर आपके पास जो मुकदमा आएगा, आपके पास जो केस आएगा, आपके पास जो इशू आएगा, उसको छः महीने के अंदर आपको सॉल्व करना। तो ये अच्छी पॉइंट है। अब देखिए ngt के बारे में जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो क्वेश्चन पूछा जाता है और जो सबसे महत्वपूर्ण है कि ngt किस किस एक्ट का उल्लंघन होता है तब एक्शन लेती है, या ngt एक्शन कैसे लेती है। तो ngt बेसिकली सात ऐसा कानून है हमारे देश में, उस कानून का उल्लंघन होगा तभी ngt एक्शन लेगा। पहला कानून है जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1974। जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1974, वाटर पॉल्यूशन एक्ट 1974 भी इसे कहते हैं हम लोग शॉर्ट में। इस एक्ट का उल्लंघन होगा तभी ngt एक्शन लेगी। अच्छा, इस एक्ट के बारे में एक मैं विशेष बात बता देता हूँ। जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1974 द्वारा ही सीपीसीबी का निर्माण किया गया। सीपीसीबी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जिसे हिंदी में कहते हैं, अंग्रेजी में कहते हैं सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, इसकी स्थापना किया गया है जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1974 के द्वारा।
दूसरा है जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण उपकर अधिनियम 1977। तीसरा है वन संरक्षण अधिनियम 1988, 1980, सॉरी, वन संरक्षण अधिनियम 1980, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट है, हमारे देश में वन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण एक्ट है वन संरक्षण अधिनियम 1980। इसके अलावा है वायु प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1981, air pollution control act 1981। इसके अलावा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, लोक दायित्व बीमा अधिनियम 1991 और जैव विविधता अधिनियम 2002। तो ये सात ऐसा महत्वपूर्ण एक्ट है जिसका उल्लंघन होता है तभी ngt एक्शन लेती है। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ एक बार सातों एक्ट को। इस एक्ट को आप लोग ध्यान से याद रखिएगा। एक तो जल, जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1974 है, दूसरा है जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण उपकर, यहाँ पे बस उपकर लगा हुआ, उपकर अधिनियम 1977, तीसरा है वन संरक्षण अधिनियम 1980, चौथा है वायु प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1981, पांचवा है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, छठा है लोक दायित्व बीमा अधिनियम 1991 और सातवां है जैव विविधता अधिनियम 2002। तो इन एक्ट के एक्शन, अगर इन एक्ट का उल्लंघन होता है तभी ngt एक्शन लेती है। अच्छा, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि भारत में दो ऐसा महत्वपूर्ण एक्ट है जिसको ngt के दायरे से बाहर रखा गया। एक है वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972। तो देश में जितने भी जीव जंतु वगैरह हैं वो इसी एक्ट के तहत आता है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत आता है। तो इसलिए आपने देखा होगा कि जब कोई जीव मरता है या मान लीजिए बाघ मरा, तो ngt एक्शन बाघ के मरने में नहीं लेती है, क्योंकि ngt जो बाघ की अगर मृत्यु होती है तो वो आ जाता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के दायरे में आ जाता है, तो वहाँ ngt एक्शन ले-, नहीं लेती है। लेकिन पर्यावरण प्रदूषण को लेकर के ngt एक्शन लेती है, पटाखे को लेकर के ngt एक्शन लेती है, जल प्रदूषण को लेकर के ngt एक्शन लेती है, लेकिन बाघ वगैरह की मृत्यु पे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के उल्लंघन पे ngt एक्शन नहीं लेती है, क्योंकि इस एक्ट को ngt के दायरे से बाहर रखा गया। और दूसरा है अनुसूचित जनजाति और अन्य पारंपरिक वन निवासी अधिनियम 2006। तो ये दो महत्वपूर्ण एक्ट है जो पर्यावरण से संबंधित भले ही ये एक्ट है, लेकिन इसे ngt के दायरे में नहीं रखा गया है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन ngt के बारे में था, बेसिक इंफॉर्मेशन था। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। चलिए वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much.